नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Knowledge Tweets पर। तो हम कर रहे हैं C A in four minute series. इस, इस सीरीज़ में हम क्या करते हैं, सी ए जो Current Affairs है उसको शॉर्टकट में रिवाइज करते हैं। जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ हमारे एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है उसका रिवीजन करते हैं हम लोग। तो आज का डेट है नाइन्थ फेब और जो भी इंपॉर्टेंट Current Affairs है उसको रिवाइज करेंगे शॉर्टकट में। तो चलिए सबसे पहला जो न्यूज़ है वो देखेंगे हम लोग। न्यूज़ है कि जो वी एस एस सी है, विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर, उसके चेयरमैन डायरेक्टर को अभी नया डायरेक्टर वहाँ पे अपॉइंट हुए हैं। तो ये कौन है? तो ये है डॉक्टर एस उन्नी कृष्णन नायर। ठीक है, तो ये तो इम्पोर्टेंट हो ही गया कि अपॉइंटमेंट के अंदर ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि नए मतलब वी एस एस सी के नए डायरेक्टर का नाम आपको याद रखना। अलॉन्ग विथ it आपको और भी चीज़ें याद रखनी है, जैसे कि इसका डेट ऑफ फाउंडेशन। ठीक है, जो भी न्यूज़ में रहता है, जो भी ऑर्गेनाइजेशन जैसे न्यूज़ में रहेगा तो उसके बारे में आपको पता होना चाहिए, एटलीस्ट उसका फाउंडेशन, उसका हेडक्वार्टर कहाँ है, ये सब पता होना चाहिए। तो ये जो वी एस एस सी है, विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर, इसका फाउंडेशन हुआ था ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर 1963 में। ये है कहाँ पे? तो ये तिरुवन तिरुवनंतपुरम केरला में है। इसका पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन कौन है? तो इसरो है। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट हो गया। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो न्यूज़ है वो है सी एम डी चेंज हो गए हैं अभी पोसोको के, और वो कौन बने हैं? तो एस आर नरसिम्हन बने हैं। अब ये पोको पोसोको क्या है? तो पो, पोसोको का फुल फॉर्म है power system operation corporation limited. ठीक है, और इसका डेट ऑफ फाउंडेशन क्या है? तो इसका डेट ऑफ फाउंडेशन है मार्च ट्वेंटी टू ज़ीरो वन ज़ीरो। ठीक है, दो हज़ार दस मार्च में ये इस्टेब्लिश हुआ था। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो न्यू दिल्ली इंडिया में इसका हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि आ, हमारे इंडियन एस्ट्रोनॉमर थे राजा आर राजामोहन और इनका डेथ हो गया है। ठीक है, तो अंडर ऑबिचुअरी, ऑबिचुअरी में भी आपको ऐसे क्वेश्चन आता है कि इनका डेथ हुआ ये क्या थे, या फिर ऐसे ऐसे इनका ये प्रोफेशन था और इनका नाम बताइए, इस तरीके से आ सकता है घुमा के। तो देख लीजिए क्या न्यूज़ है, आर राजामोहन इनका डेथ हो गया है। तो ये कौन थे? तो ये एस्ट्रोनॉमर थे जिन्होंने, ये एस्ट्रोनॉमर थे कहाँ पे? Indian Institute of Astrophysics Bangalore में। और इन्होंने क्या खास काम किया था? तो इन्होंने कल्कि प्रोजेक्ट को हेड किया था और उसमें इन्होंने क्या किया था कि एक एक एस्टेरॉयड को इन्होंने डिस्कवर किया था। और एस्टेरॉयड जो इन्होंने डिस्कवर किया था उसका नाम क्या है? तो four one three zero, four one three zero, asteroid number four one three zero इन्होंने डिस्कवर किया था। और इंडिया की तरफ से ये 104 साल में फर्स्ट एस्टेरॉयड डिस्कवर था। <clears throat> ठीक है, तो ये बहुत ही <coughs> बड़ा अचीवमेंट है इनका, आर राजामोहन का। तो हो सकता है कि एग्जामिनेशन में ये आपको पूछ दें। ठीक है, नेक्स्ट है, नेक्स्ट नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि सेल्स फोर्स ने अभी, Salesforce is a company and Salesforce ने अभी जारी किया है digital global digital skill index 2022 और इसमें इंडिया का जो स्कोर रहा वो है, इंडिया का स्कोर है 63 आउट ऑफ 100, मतलब 100 मार्क्स अलॉट, मतलब टोटल मार्क्स हंड्रेड अलॉट होना था और इंडिया को सिक्सटी थ्री मार्क्स हुए। तो ये सेल्स फोर्स कंपनी, सेल्स फोर्स जो कंपनी है वो क्या करती है? तो वो कस्टमर।
रिलेशनशिप मैनेजमेंट को देखती है और उसके द्वारा ही रिलीज़ किया गया है। जैसे कि आपको पूछेगा, जैसे कोई भी इंडेक्स है ना तो कौन रिलीज़ करता है, इंडिया का क्या रैंकिंग है, इंडिया को कितना स्कोर मिला, ये सब पता होना चाहिए। अदर देन दैट ये जो डिजिटल स्किल इंडेक्स कैलकुलेट होता है वो किस पैरामीटर पे होता है, तो ये हो जाता है इसमें जॉब रेडीनेस, ठीक है। इंडिया में डिजिटली लोग जॉब रेडीनेस कितना है या फिर कंटिन्यूसली लर्न कर रहे हैं वो लोग डिजिटल चीज़ों को लर्न कर रहे हैं, तो उसका सिग्निफिकेंस क्या है, इम्पैक्ट फ्यूचर पे इम्पैक्ट क्या है, ये सब बेसिस पे कैलकुलेट हुआ है, ठीक है। हमारा जो डिजिटल स्किल इंडेक्स में हमारा हमको हमें जो मार्क्स मिला है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि twenty eighth A F C women's Asian cup ये इंडिया में ही हुआ है, ट्वेंटी ट्वेंटी टू वाला जो फुटबॉल कप है या फुटबॉल टूर्नामेंट है, तो इसको किसने जीता है, ठीक है। तो लास्ट जो फाइनल मैच हुआ था वो चाइना पीपल रिपब्लिक और साउथ कोरिया के बीच में हुआ था और इसको चाइना पीआर ने, जो चाइना पीपल रिपब्लिक ने जीत लिया है, ठीक है। तो आपको अभी क्या क्या इस इस न्यूज़ से आपको क्या क्या याद रखना होगा, ये कौन सा वर्जन था, ठीक है। तो ये ट्वेंटी एथ एडिशन था A F C women's Asian cup का और ये हुआ कहाँ पे, तो ये डी वाई पाटिल मुंबई वाला जो स्टेडियम है नवी मुंबई में, वहाँ पे हुआ था। जीता कौन, तो जीता चाइना ने किसको हरा के, तो साउथ कोरिया को। ये सब इंपॉर्टेंट हो जाता है। अच्छा हाँ, एक और हो जाएगा कि नेक्स्ट वाला जो होने वाला है ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री वाला कहाँ पे होने वाला है, तो ये ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड में होने वाला है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि नासा का जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है वो कब रिटायर होगा, तो वो रिटायर होगा ट्वेंटी थर्टी वन में। फिर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि Africa cup of nation भी ऑर्गेनाइज़ किया गया था और ये ये इसमें जो मतलब विनर है कौन है, तो ये सेनेगल है। सेनेगल ने इजिप्ट को हरा के ये मैच या फिर ये कप जीत लिया था, Africa Africa cup of nations. Next important news है India becomes the first country to administer COVID nineteen D N A vaccine. तो कोविड नाइन्टीन का डीएनए वैक्सीन एडमिनिस्टर करने वाला फर्स्ट कंट्री कौन हो जाता है, हमारा इंडिया हो जाता है, ठीक है। तो होपफुली ये सब इंपॉर्टेंट न्यूज़ था। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो क्या करना होगा, हमारे चैनल पे आके इसको डाउनलोड कर लेना होगा। चैनल का लिंक आपको यहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.